नमस्कार, आप देख रहे हैं jansatta डॉट कॉम। मैं हूं आपके साथ गौनिका अरोड़ा। नजर डालते हैं आज की मुख्य खबर पर। श्रीनगर में लगे कर्फ्यू के कारण बीते दो दिनों से बाधित Amarnath Yatra को आज तीसरे दिन आंशिक रूप से शुरू कर दिया गया है। जम्मू कश्मीर पुलिस के एक प्रवक्ता के मुताबिक आज तकरीबन 2800 यात्रियों ने पवित्र गुफा के दर्शन किए। पवित्र गुफा तक जाने के लिए हवाई सेवाओं को भी बहाल कर दिया गया है। गुफा तक जाने के लिए तकरीबन साढ़े चार सौ यात्रियों ने हवाई सेवाओं का इस्तेमाल किया। प्रवक्ता के मुताबिक तकरीबन पच्चीस हजार यात्रियों को बालटाल, पहलगाम और अन्य स्थानों से निकालकर कड़ी सुरक्षा के बीच जम्मू की ओर रवाना कर दिया गया। श्रीनगर में लगे कर्फ्यू के कारण बीते दो दिनों से Amarnath Yatra पर रोक लगा दी गई थी, जिसके कारण यात्री जहां थे वे वहीं फंसे रहे और यात्रियों को भारी परेशानी का सामना करना पड़ा था। शुक्रवार को 22 साल के हिजबुल कमांडर बुरहान वानी के एक एनकाउंटर में मारे जाने के बाद श्रीनगर में कर्फ्यू लगा दिया गया था और अभी भी राज्य में स्थिति तनावपूर्ण बनी हुई है। देश और दुनिया की बाकी ताज़ा खबरों के लिए देखते रहिए jansatta डॉट कॉम।